TeriBaatonMeinAisaUljhaJiya के बारे में बात करते हैं दोस्तों। बहुत बड़ा नाम है ना Film का। सो बार बार मैं कभी कभी सोचता हूँ कि मैं सही नाम लिया या गलत नाम नाम लिया, क्योंकि मुझे याद है जब मैंने ट्रेलर रिएक्शन दिया था दो तीन बार मैं गलत हुआ था उस नाम को लेते हुए। एनीवेज, Movie के बारे में अगर मैं बात करूँ, देखो एक सिंपल सी लव स्टोरी है। इसमें ऑनेस्टली बोलूँगा मैं, ये Film ना ज़्यादा लोगों के लिए है नहीं। ये Film एक बहुत से जो अपनी ऑडियंस है, कुछ लोग भाई एक सिंपल यहाँ पे मुझे बताना पड़ेगा कि जब हॉलीवुड में कभी ऐसी फिल्में बनती है ना तो भाई अरे वाह क्या मास्टरपीस है भाई, मज़ा आ गया, ये टाइप के आप बड़े-बड़े रिव्यूअर्स के भी देखोगे रिव्यूज़। और इस बार भाई पता नहीं बाकी के लोग कैसे रिव्यूज़ देंगे मुझे पता नहीं, लेकिन देख लेना भाई समहाउ कोई ना कोई तो आपको मिल ही जाएगा भाई बकरा जो क्रिटिसाइज़ करेगा, और करने ही वाले हैं लोग। पर मैं सिंपल सी बात बोलूँगा, क्योंकि देखो जब कोई अनइमेजिनरी या फिर इमेजिन ना करने वाली टाइप की जब स्टोरी इन लोगों ने सीधा बोला है टाइटल में कि an impossible love story, and it's simple कि भाई SHAHID KAPOOR का जो कैरेक्टर है वो एक नॉर्मल इंसान है, KritiSanon का कैरेक्टर जो आप देखे हो वो रोबोट है, तो कैसे होगी प्यार। और वैसे जब उसको सच में उससे प्यार हो जाता है, जिस तरीके से हो जाता है, और उसमें भी इमोशन उसमें नहीं है ना, लेकिन इमोशन ये उसके लिए अगर रोए भी तो उसको क्या पता चलेगा कि रोना क्या होता है, समझ, समझ लो, लेकिन उसका तो प्यार हो गया भाई। कुछ चीज़ें अगर सच में पूरा ध्यान से देखोगे ना, आपको भी कुछ चीज़ें सच में इमोशनल कर देगी। हाँ, समहाउ आप कह सकते हो कि देखो, मुझे याद है कि मैंने सीरियल में भी ऐसी कंसेप्ट देखी है, जैसे फॉर एग्जांपल वो एक लाइफ ओके पे शो आता था, हमारी बहू रजनीकांत, देखा होगा आप लोगों ने, अच्छा खासा पॉपुलर हुआ था वो। तो वहाँ पे उसमें यही दिखा है, उसमें तो ये दिखा है कि वो एक साइंटिस्ट है, उसने एक रोबोट बनाया है, और कुछ लोग बोल रहे थे उसी सीरियल से लिया गया, ऐसा नहीं है मेरे भाई, एक कोई कंसेप्ट, हाँ कभी-कभी कुछ आइडियाज़ वैसे भी मिल जाते हैं, बात वो नहीं है, लेकिन आप उसको कोई कॉपी या रीमेक तो नहीं बोल सकते ना। एक अच्छा खासा इन लोगों ने एक एंटरटेनिंग Film बनाने की कोशिश की है, तो सपोर्ट करो यार। इमोशंस का तड़का, अच्छे खासे सॉन्ग्स है, बीजीएम बहुत अच्छा है, कॉमेडी अच्छी है यार, कॉमेडी भी बहुत अच्छी है। जो उसका KritiSanon ने बहुत बेहतरीन एक्टिंग की है, जो उसका कैरेक्टर है, कॉमेडी जब कुछ चीज़ें जब वो कोई कुछ ऑर्डर मिलती है उसको और वो फॉलो करने जाएगी तो कहीं गड़बड़ तो ना हो जाए। अब उसने कभी-कभी तो कुछ चीज़ें ऐसी है कि उसको ऑर्डर दी जाती है तो उसको फॉलो ही करने पड़ेगी वो कमेंट जो कमांड है वो, तो क्या होगा क्या नहीं, तो आपको मज़ा तो आने वाला है भाई Film में, एक एंटरटेनमेंट डेफिनेटली देखने को मिलेगी। पर हर एक के लिए ये Film इन दी एंड में वही कहूँगा नहीं है। पर एक अच्छी बात है कि ये Film इन लोगों ने ना वैलेंटाइंस पे लाई, बहुत अच्छा किया, क्योंकि भाई नौ मतलब नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह वो जो किस डे, ये डे, वो डे रहता है ना, तो हो जाएगा भाई। वैलेंटाइंस डे तक ये Film अच्छा खासा करेगी business, I hope so. Okay, और ऐसे एडवांस बुकिंग ओके ही हुआ है, अच्छा खासा भी नहीं हुआ है। और पब्लिक भी थिएटर में ओके थी, मतलब ओके क्या बोलूँ मैं, सच बोलूँ तो वैसे कम थी, और अगले वाले शो पे बहुत ही कम थी, ऐसा मुझे लगा अंदाज़ा। मतलब हम जब जाते हैं भाई थिएटर से वापस तो अंदाज़ा आ जाता है, तो हम देखते हैं कि सैटरडे संडे क्या होगा क्या नहीं। I hope so कि रिव्यूज़ अच्छा लोग दे। इशू ये है कि भाई आजकल जो मास ऑडियंस का ज़माना है, तो ये लोग कैसे रिव्यूज़ देंगे, मुझे उस पर ज़्यादा डाउट है। सो उसका भी असर होता है। मैं 3.5 रेटिंग्स दूंगा, दूंगा इस Film को 5 में से। अच्छा है, आप एंटरटेनमेंट है, आप डेफिनेटली। और SHAHID KAPOOR के फैंस को मैं ज़रूर कहूँगा कि भाई आपको सपोर्ट करना पड़ेगा भाई बंदे को, क्योंकि देखो ऑनेस्टली एक बात आपको बुरी लगेगी लेकिन जो सच है वो बोलना पड़ेगा। ये मत बोलो कि Ranbir Kapoor, Ranveer Singh, in fact Varun Dhawan and even Kartik Aaryan, ये चार लोग जो है वो कार SHAHID KAPOOR से बहुत लेट आए हैं इंडस्ट्री में। तो कहने की बात क्या है वो डिटेल समझ लो, मैं कोई ये नहीं कह रहा हूँ आपको, आपको ही आपके हीरो को सपोर्ट करना है। SHAHID KAPOOR को आपको मानो ना मानो, वो फेम कबीर सिंह से मिला था, लेकिन वो संदीप रेड्डी का भी भाई उसमें बहुत ज़्यादा हाथ था, पर वो आज तक फेम समहाउ मिसिंग है भाई। मैंने जो चार नाम लिए ये भूलो मत, क्यों लिए मैंने कोई कि, किसी को नीचा दिखाने के लिए नहीं लिए मेरे भाई, सिंपल बात है। रणबीर कपूर एनिमल का कलेक्शन वलेक्शन की बात नहीं है, रणबीर कपूर की बहुत सी फिल्में याद करो, ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है। रणवीर सिंह भंसाली के साथ हो या फिर ओवरऑल ट्रैक रिकॉर्ड बुरा नहीं है भाई। रणवीर सिंह को भले ट्रोल कितना भी कर लो आप लोग, लेकिन मूवीज़ के मामले में अच्छा खासा रिकॉर्ड है उसका। वरुण धवन भाई एक यंग जनरेशन का, I think 2011-12 में स्टूडेंट ऑफ the year आई थी, उसके बाद उसका काफ़ी अच्छा खासा रिकॉर्ड है। और कार्तिक आर्यन का ओवरऑल रिसेंटली ठीक ठाक ही रिकॉर्ड है भाई। समझने की कोशिश करो कि आपको सपोर्ट करना है SHAHID KAPOOR को। If you are fan of SHAHID KAPOOR, उनके लिए बता रहा हूँ ये मैं, ओके। बाकी आप लोगों पर है, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए एंड सपोर्ट करना है भाई इस Film को, even KritiSanon fans, okay. Share कीजिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा पसंद आए तो, और लाइक भी कीजिए। Take care guys.